गुद आफ्टिनून उमेद है आप सब अच्छे होंगी आज के इस वीडियो में हम किसी सब्जेक्ट जैसे हिंदे, इंग्लिश, मैच्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स ऐसा कुछ नहीं करेंगी आज हम इन दो कीड़ों के पारे में जानेंगी ड्राइगन फ्लायर और डैंसल फ वाले कीड़े हैं इनके पंक कागस से भी पतले होते हैं और पारदर्शी होते हैं और इस वीडियो में हम इन में क्या समानता हैं हैं और इन में हम अंतर कैसे कर पाते हैं और कुछ इनकी खासियत ये समझेंगे तो पहले इनके बारे में थोड़ा जानते हैं ये दोनों काफ भी रिष्टिवार हैं मतलब एक ही फैमिली के हैं इनकी खास बात ये हैं कि ये 30 km की रफतार से अगर हवा चल रही हो उसनी तेज हवा में भी इनका शरी इतना पतलव होता है कि हम सोचते होने की उड़ जाएंगे हवा में लेकिन ये उतनी तेज हवा में भी खुद को काफी अच्छे से बैलन्स कर लेते हैं और अपने खाने के लिए अपने शिकार अपने से छोटे-छोटे कीड़ों को भी पकड़ लेते हैं इनकी आँखों में लगबब हजार लेंस होते हैं और उन लेंस की मदद से इनकी आँखें अभी तक हमारे जितने भी जीव जन्तु हैं उनमें से सबसे ज़ादा तेज होती हैं। ये उन निरंगों को भी देख पाते हैं। वो भी बहुत आसानी से जिनें हम नहीं देख सकते हैं। अब हम जानते हैं कि ये कब से इस प्रिथवी पर रह रहे हैं। ये डाइनसौर से भी पहले। लगबग तीस करोड़ों साल पहले से इस प्रिथवी पर रह रहे हैं। अब जानते हैं इनमें समानता हैं क्या हैं। ये दोनों जैसे हम जाने चुके हैं कीडे हैं। उरने वाले कीडे और बहुत पतले ही होते हैं। और इनकी पंग जो हैं कागस से भी बहुत पतले और ट्रांस्पेरेट होते हैं लगबग इनकी अभी तक हमने जित्ते भी समानता हैं वो हमने इनकी बाले में जानते हुए हैं डिसकस कर ली हैं अगर लेकिन अब अगर आप इन दोनों में डिफ्रेंशियेट करना चाहें इन दोनों में अंतर करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं ग्रागन फ्लाय के मुकाबले जो डैंसल फ्लाय होता है वो थोड़ा पतला होता है खास कर अगर ये इसका सिर है तो इसके सिर के पीछे वाला हिस्सा मेरी ड्रॉइन बहुत अच्छी बिल्कुल भी नहीं है ड्रॉइन पर मत जाएं लेकिन आप concept समझेए कि अपने गर्दंग अपने सिर के पीछे वाले हिस्से का गर्बन मयाला जो इसका हिस्सा है वो खास कर काफी पठला होता है dragonflies damselfflies के मुकाबले जादा तेज और जादा लंबी दूरी कबर कर पाते हैं इनी के साथ इनी के साथ जब dragonflies कहीं पर आराम कर रही होते हैं तो वो अपने पंखों को खुला छोड़ देते हैं लेकिन डैंसिल फ्लाय खुला नहीं छोड़ते वो अपने पंख अपने शरीर से चिपका कर रखते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही थैंक यू